चलो आज बनाते हैं हल्की फुल्की भूख के लिए ये चटपटा सा नाश्ता। अचानक से भूख लगाती है और कुछ समझ नहीं आता तो ये एक बार रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। तो आज हम ये नाश्ता बनाएँगे mathri से। तो हमने mathri ले ली है और बॉयल्ड आलू लिया है, जिसको कट करके इसमें नमक और थोड़ी सी चिली पाउडर डालकर मिक्स कर दिया है। फिर हम लेंगे बॉयल्ड चना, इसको भी इसमें डालकर मिक्स कर देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी ग्रीन चिली। ग्रीन चिली को आप स्किप भी कर सकते हैं। तो इसमें मैंने ग्रीन चिली को डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी स्पाइसेस, काला नमक, चाट मसाला, रोस्टेड जीरा पाउडर और ऊपर से डाल देंगे हम चटनी और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अचानक से भूख लगती है, बच्चे बोल देते हैं तो कुछ समझ ना आए तो ये बना सकते हैं आप। mathri या पापड़ी आपके पास जो कुछ भी अवेलेबल हो उससे आप इसे ट्राई करें। ये मैंने तोड़ के डाल दी है mathri. फिर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और यकीन मानिए ये बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो इसे शाम को आप बना सकते हैं। और ऊपर से डाल देंगे हम गाजर के लच्छे, अदरक के लच्छे और दही को डाल देंगे। फिर डालेंगे ऊपर से ग्रीन चटनी और सबको मिक्स कर देंगे। ऊपर से हम डाल देंगे तोड़ के mathri. फिर डालेंगे हम इसमें मीठी चटनी, ऊपर से हरा धनिया। तो हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा chatpta nasta बनकर तैयार हो गया है। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।